गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल चाल? Welcome back to my new vlog. तो आपको पता है ना हमारे यहाँ पे देवी देवताओं को कितना ज़्यादा माना जाता है। तो एक्चुअल में होता ही है कि मान के चलो आप किसी गाँव में गए, किसी गांव के मंदिर में जाके आपने विश मांगी, जैसे विश मांग ली कि भगवान मुझे अच्छी बीवी मिल जाए, या फिर आपने मांग लिया कि मेरे को जॉब मिल जाए और I hope कि वो पूरी भी हो जाए, और कुछ ऐसा होता भी अगर आपकी लाइफ में, तो इंसान खुद से बोल के जाता है कि मैं आपको भगवान जागरण दूंगा या फिर पूजा करवाऊंगा। तो ऐसा ही कुछ फंक्शन है एक दूसरे गाँव में, मतलब हमारे गाँव में नहीं, हमारे यहाँ का कोई गया होगा और उस गाँव में कुछ विश मांगी होगी, वो पूरी होगी, तो वो वहाँ पर खुशी का एक जागरण दे रहे हैं। तो वहाँ पे हमें इन्वाइट किया। तो अभी सुबह का टाइम है, मैं जा रहा हूँ वहाँ। मौसम भाई पिछले दो तीन दिनों से इतना ज़्यादा ख़राब चल रहा है ना, सही बताऊँ मैं आप लोगों को, तो अब ऐसा है कि फसलों के ऊपर नुकसान भी हो जाएगा अगर ऐसा ही चलता रहा तो। फिलहाल दुआ करता हूँ कि जल्दी जल्दी सब चीज़ें ठीक हो जाए। और यहाँ पे है सामने गाड़ी खड़ी, तो चलो फटाफट इसे स्टार्ट करते हैं। अकेला मैं ही फंक्शन को नहीं जा रहा, मम्मी भी वहाँ पे पहुँच चुके हैं एंड मम्मी को थोड़ा उनके साथ ही जाना पड़ा जो अपनी गाड़ी लेके गए थे। मैंने कहा चलो थोड़ी दूर है यहाँ से दो ढाई किलोमीटर, मैंने कहा मैं अपनी गाड़ी लेके आ जाऊंगा। अज्जू भाई और बाकी एक दो लड़कियां गांव के वो वेट कर रहे हैं, बोलते हैं हम भी साथ में चलते हैं। मैंने कहा चलो लड़के लड़के अपनी जगह चल लेते हैं। तो पीछे ये वाटरफॉल चलता है जिसकी साउंड आ रही है यहाँ पे, तो मैं आपको बहुत बार लेके आया हूँ, बट वाटरफॉल के ऊपर मतलब वो जो आप घर देख पा रहे हैं ना ब्लू ब्लू कलर के, बस यहाँ तक जाना है। तीन लोग हैं, चाचा जी चल रहे हैं आगे आगे। अज्जू भाई ठीक ठाक हो? चले, चढ़ाई बहुत खतरनाक है भाई ये, क्योंकि खड़ी चढ़ाई है ना तो बस हो जाती है पूरी ऊपर तक पहुंचते पहुंचते। तो अभी दोस्तों रास्ता जो लगभग आधे से ज़्यादा हम चढ़ चुके हैं, बस पहुंचने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा क्यों ना आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखा देता हूँ। ये आप देख रहे हो ये जो रास्ता जा रहा है, और ये पड़ा एक घर जिसको हम बोलते हैं घराट। थोड़ा संभल के उतरना पड़ेगा क्योंकि आज के टाइम में ये जो घराट होते हैं ना ये बंद रहते हैं। हाँ हाँ, ये देखो किस तरह से सीढ़ियाँ बनाई है नीचे को। एंड चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या होता है। अब पता नहीं ये चालू है भी है या नहीं है, बट दोस्तों ये है देसी आटा पीसने की चक्की जिसे रिसेंटली बंद कर दिया गया है। बट अगर आप देखेंगे तो वो देखो, वो है इसका चक्की का मेन मैकेनिज्म। जब पानी पीछे से पड़ता है ना तो ये अच्छी तरह से प्रॉपर घूमती है और वहाँ पे आटा डालते हैं ऊपर पे, और आटा फिर यहाँ पे आ जाता है। अब टाइम थोड़ा अपडेट हो गया तो ये चीज़ें बंद हो गई हैं, लेकिन कभी अगर आप comment करोगे तो चलती चक्की दिखा दूंगा आपको। इसे हमारी लैंग्वेज में बोलते हैं घरा। चढ़ते चढ़ते भाई यहाँ पे एक पेड़ था रेस्ट करने के लिए, वहाँ पे थोड़ी देर बैठ गया, क्योंकि सही बताऊँ तो चढ़ाई देखने को बहुत कम है, लेकिन बहुत मतलब ऐसे समझ रहे हो ना, बहुत ऐसे है पूरे ऊपर को, तो बस थोड़ा सा बचा है वो वहां तक जाना है। तो दोस्तों ज्यों का ज्यों मैं मंदिर गया था ना वैसा का वैसा भी वापस भी लौट आया हूँ। और मैंने जो टाइटल लगाया कि मेरे व्लॉग सबसे नहीं आएंगे, इसके पीछे का रीज़न यही है दोस्तों कि अभी जो व्लॉग मैं शूट कर रहा हूँ, सच बताऊँ तो मुझे कंफर्म नहीं है कि ये व्लॉग भी, भी आप लोगों तक पहुँचा पाऊंगा या नहीं, क्योंकि कंडीशन ही कुछ इस तरह की आ गई है। चलो आपको पूरा एक्सप्लेन किया देता हूँ कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। आप लोगों को पता है जब मैंने आईफोन लिया था ना उस टाइम पर मैं चंडीगढ़ में था, और आईफोन लेते ही मेरे को एक नई प्रॉब्लम आई थी। जब भी मैं अपने आईफोन को चार्जिंग पर लगाता था ना उसके ओरिजिनल चार्जर के साथ ही, फिर भी वो चार्ज नहीं होता था। इसके रिगार्डिंग मैंने अपने एप्पल फ़ोन को एप्पल के सर्विस सेंटर में भी दिया, उन्होंने बोला कि थोड़ा वेट कर लो, पंद्रह बीस दिन उन्होंने ऐसे ही मतलब वेट करवाया। बाद में उन्होंने आईफोन वापस मोड़ दिया ये बोल के कि इसका जो चार्जिंग जैक है उसकी वारंटी एप्पल की कंपनी नहीं लेती है, ये आपको बाहर से डलवाना पड़ेगा।
अब दोस्तों बाहर से डलवाता तो वारंटी खत्म हो जाती और उनसे मैं डलवाने की बात कर रहा था तो वो पता नहीं दस पंद्रह हज़ार रुपये कुछ ऐसा मांग रहे थे, या तो फिर ये एक्सचेंज ऑफर दे रहे थे कि आप एक लाख कुछ और दे दो और नया आईफोन ले जाओ। तो दोनों ऑफर मेरे को पसंद नहीं आए, लेकिन तब एक चमत्कार हुआ था जिसको मैं सही बताऊँ तो इस मिरेकल ही मानता हूँ कि मेरा आईफोन एकदम से चार्ज होने लग गया था, लेकिन क्या था कि मेरे को पिन थोड़ी दबा के लगानी पड़ती थी क्योंकि शायद से उसके चार्जिंग जैक के अंदर कुछ नमी के कारण शॉर्टेज हो गया था। तो 10-15 दिन जब वो सर्विस सेंटर में गया तो उस टाइम पे वो अंदर का पूरा सूख वूख गया होगा और लग गया। तो मैंने कहा चलो सब चीज़ें सही हो गई हैं, लेकिन पिछले दो दिनों से यही प्रॉब्लम मेरे को वापस से आ गई कि मेरा आईफोन फिर से चार्ज नहीं हो रहा था। अब मेरा आईफोन चार्ज नहीं हो रहा था तो मैं जो कैमरा में शूट करता हूँ उसके बाद आईफोन में उस ब्लॉग को एडिट कर लेता हूँ। मेरे पास एक ऑप्शन था कि रिया का फ़ोन। अब रिया का फ़ोन लेके दोस्तों आज मैं गया था मंदिर में और रिया के पास फ़ोन नहीं था। और देखो भाई सच बता रहा हूँ, ये हाथ से एक ही बार निकला है और ऐसा टूटा है कि अभी ना ये ऑन होने का नाम भी नहीं ले रहा है। तो ये वन प्लस एट ये भी नमस्ते कर गया, आईफोन भी नमस्ते कर गया। अब मम्मी वाला जो फ़ोन है फाइनली मैं उसे यूज़ कर रहा हूँ। एंड आपको पता है मदर के पास कोई ऐसा हैवी सॉफ्टवेयर वाला फ़ोन है नहीं, तो उसमें जैसे ही मैंने एडिटिंग सॉफ्टवेयर डाला है ना तो मतलब वो ऐसे चल रहा है पूरा लैग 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 होके, तो मेरे को लगता है कि मैं वीडियो जो वो एडिट कर पाऊँगा। और फ़ोन जो है उसको तो फाइनली मैंने बनवाने के लिए जीजा के हाथ में भेज दिया है। अब जीजा भी कॉल कर रहे हैं, वहाँ से बोल रहे हैं बाहर खुल नहीं रहा है और वो टाइम लेंगे। तो ऐसे में यार फिर क्या करूँ मैं, मेरे को खुद से समझ नहीं आ रहा, क्योंकि ना तो अभी मेरे पास कोई फ़ोन है, फ़ोन है तो मम्मी का है और ऊपर से फिर नया लेना ये भी कोई मतलब समझदारी वाला खेल है नहीं। एंड सही बताऊँ तो बस इन चीज़ों को लेकर अभी मेरे को लगता है कि जब तक फ़ोन बन के नहीं आता है ना, क्योंकि मेरा एडिटिंग से लेकर शूटिंग का काम कैमरा में होता है, एडिटिंग वगैरह जो है वो सब कुछ होती है फ़ोन में, तो जब तक फ़ोन नहीं रहता मेरे हाथ में तब तक मैं बहुत वीक पड़ जाता हूँ। और उससे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि मेरे सारे के सारे यूट्यूब चैनल वगैरह के जो एक्सेस है वो मेरे आईफोन में ही है और साथ में वन प्लस एट में भी थे। और अब क्या हो रहा है कि जब मैं लॉगिन करने की कोशिश कर रहा हूँ तो वहाँ पर मेरे को जब फॉरगेट पासवर्ड कर रहा हूँ तो वो नंबर और ही बता रहा है जो मेरे पास है नहीं, और ऊपर से वो बता रहा है कि डिवाइस से एक्सेस करने को बोलता है ना कि आप अपनी मेल को एक्सेस कर सकते हो वन प्लस एट से या फिर आईफोन से, तो आई वो दोनों के दोनों फ़ोन मेरे पास है नहीं। तो सच बताऊँ तो बड़ी प्रॉब्लम में फंस गया हूँ, बट फिर भी इसका सोल्यूशन जो है वो कुछ ना कुछ ढूंढ रहा हूँ। एंड पता नहीं यार, एक बात आप लोगों से शेयर करनी थी, शायद से आपको थोड़ा फन लगे या क्या, लेकिन आप बताना क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है या नहीं। मैं देख रहा हूँ कि जब से ना मैंने अपनी बाजू के ऊपर यहाँ पे इस साइड आपको पता है बाज का एक टैटो करवाया एंड यहाँ से अगर आप देखेंगे तो भोलेनाथ का एक टैटो है। तो मैं देखता हूँ कि वैसे तो भगवान का टैटो है, ठीक है, ये इंस्पिरेशन के लिए बाज का डलवाया था मैंने, बट मैं देखता हूँ, आप भी देखो मेरे ब्लॉग्स, जब से मैं ये दो टैटो बनवा के आया हूँ अपनी आर्म के ऊपर, तब से जो मेरा लक है ना भाई, उसकी ऐसी लंका लगी है। उसके बाद इंस्टेंट मैं बीमार हो गया और बीमार होने के बाद बहुत टाइम जो है मैं चंडीगढ़ में चला गया। अच्छा, उसके बाद मैं वहाँ से सही हुआ तो फिर अब दो तीन महीने में खुद नहीं था वहाँ पे, तो ऐसे में क्या हुआ कि फिर कैफ़े को भी डैमेज हो गया, क्योंकि आपको पता है आपने नया नया बिजनेस खोला है, दो तीन महीने आप ही रेस्ट पे चले जाएँ तो ऐसे में पीछे फिर स्टाफ उतनी अच्छी तरह से वर्क नहीं करता। तो कहीं ना कहीं ना मतलब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि लोग फिर comment लगने करने लग जाएंगे कि यार ऐसे बोल रहा है, वो कर रहा है, दुखी हो रहा है, रो रहा है, तो वो रोने वोने का कोई सीन नहीं है। बट मैं इतना ही पूछना चाहता हूँ, क्या ऐसा हो सकता है कि शायद आपने टैटू करवाई हो और वो आपके लिए अनलकी साबित हो रहे हो। पता नहीं, मैंने कुछ ऐसा देखा था यूट्यूब के ऊपर, तभी आप लोगों से पूछ रहा हूँ मैं, क्योंकि कुछ एक्सपर्ट होते हैं जो अच्छी सलाह दे देते हैं। बाकी मुसीबतें हैं ये तो लाइफ में आती रहती हैं और हमारी तो फिर आपको पता है ना, शुरू से ऐसा ही चलता रहता है ज़िंदगी में। अच्छा वापस आ रहा था तो एक नुकसान और हो गया, वो नए टायर लिए थे मैंने अभी थोड़ा टाइम पहले ही, तो एक टायर फिर से फट गया मतलब। तो क्या ही बोले दोस्तों, कुल मिला के यही बोल सकता हूँ मैं। बाकी I hope कि जल्दी जल्दी वो फ़ोन बन के आ जाए और आप तक मैं व्लॉग पहुँचा सकूँ। अगर नहीं व्लॉग नहीं फ़ोन बन के आता है तो तब तक थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को Like एंड share करना भूले। नया जो चैनल को सब्सक्राइब करना भूले। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाए तो इंस्टा पे भी फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। भगवान आपका समय शुभ हो। Take care and bye bye.